इंदोर में Master Plan and Smart City Project के तहर शहर भर के स्टेट लाइट को LED में बदलने की निगम की योजना फिलाल साकार होती नजर नहीं आ रही है क्योंकि शहर भर में LED लगाने के लिए कोई भी कमपनी आगे नहीं आ रही है आश्चरी के बात यह है कि दो बार से ज़्यादा टेंडर बुलाने के भावजूद भी अब तक किसी भी कमपनी में PPP मॉडल पर लगाई जाने वाली स्ट्रीट लाइट को बदलने में कोई रूची नहीं दिखाई है दिरसल इंदोर नगर निगम में शहर भर में लगी स्ट्रीट लाइट को बदल कर LED लाइट लगाने की योजना तयार की है ताकि निगम के खर्चे में बड़ी बचट की जा सके PPP मॉडल पर स्ट्रीट लाइट को LED में बदलने के संबन में निगम पहले दो कमपनियों को ठेका दे चुका है लेकिन एक के बाद एक दोनों ही कमपनियां इस मामले में असपल साबित हुई कुछी प्रमुक मारगों पर लाइट में बदलाओ के बार लापरवाय की वज़द से दोनों ही कमपनियों को निगम ने बाहर का रास्ता दिखा दिया था जिसके बाद से ही जिम्मिदा नए ठेकेदार कमपनी की तलाश कर रहे हैं निगम में इसके लिए दो से जादा बार टेंडर निकाले जा चुके हैं लेकिन कोई भी कमपनी स्काम के लिए रूची नहीं दिखा रही है निगम के टेंडर के मताबिक जो कमपनी शहर में LED lights लगाएगी उसे साथ साल तक उसका maintenance भी करना होगा निगम आयग प्रतिवापाल का कहना है कि निगम अपने टेंडर की शर्तों को रिवाइस कर रहा है और कुछ कमपनी के अधिकारियों के साथ बैठ कर यह देखा जाएगा कि आखिर कमपनीों को टेंडर के दुरान कौन सी दिक्कते आ रही है जिसकी वज़ा से कोई भी कमपनी इसमें रूची नहीं दिखा रही है टेंडर की शर्तों को रिवाइस करने के बाद जल्दी PPP मोडल पर शहर में स्ट्रीट लाइट्स को LED में तबदील किया जाएगा LED लाइट्स का जो काम था वो all across the state PPP मोडल पर किया गया था कि बहुत सारे कोई वेंडर दिखार रहे हैं तर्फ लगब तयार हो चुका है वह दो से टीम में में जो उसको टेंडर को लाइट करते हैं इंदौर नगर निगम का बिजली खर्च लगबग 4 करोड रुपए प्रती महा से अधिक आता है ऐसे में निगम PPP मॉडल पर इस योजना को लागू करने की कवायत कर रहा है ताकि निगम को आर्थिक फायदा पहुत सके अब किसी भी कंपनी के रूची नहीं दिखाने के बाद निगम ने अपने टेंडर प्रस्ताव में ही बदलाव का निड़ने ले लिया है गिर रिपोर्ट खिबरबान न्यूस इंदौर